हेलो एवरिबन आज हम लोग देखेंगे difference between a nation and a state एक देश और एक राज में क्या अंतर होता है हम लोग basic difference जानेगे आज समझेंगे कि हम एक देश किसे कहते हैं और एक राज किसे कहते हैं यह थोड़ा confusing topic है इसमें काफी बार problem आती है science के student international relation के student जो भी है उन्हीं अच्छे से मालू होगा कि हम एक देश को एक country को state कहते हैं अपने अपने academic rule के हिसाब से हम लोग एक state कहते हैं किसी भी country को या देश को और आम बोलचाल की भासा में भी हम लोग एक state ही कहते हैं आख तो पहले हम लोग देखते हैं कि eek state एक राज किया होता है तो एक राज जैसा कि दोग इमेंच कर लेते हें कि एक राज जैसे इंडिया में states हैं या फिर आप अगर आपको कोई एक political group है आपका कोई एक public group प्राइवेट group है या फिर आप केसी private company में काम करते हैं तो उस company as a whole उस unit को भी हम लोगे state कह सकते हैं बसरते उसकी जो elements है state की बहुत पूरी होनी चाहिए जैसे कि जैसे है अगर कोई state है तो हम उसे state का दर्जा तभी देंगे जब उसके पास एक centralized authority हो control करने के लिए काम करने के लिए execute करने के लिए rule करने के लिए और उसके पास legitimate power होनी चाहिए जो लोगों ने उसे दिया हो यानि कि अगर कोई state है तो उसमें एक सबसे पहले एक administration एक government होनी चाहिए तभी हम लोग यह मानेंगे कि यह एक state है और एक state के लिए कुछ basic elements है जह हम लोग आगे state में समझेंगे तो state में हम लोग अभी यह जान लेना है कि state सिफ थोड़ा हमें अपने जो पुरानी imagination है orthodoxy है उसे अलग हटके भी यह सोचना होगा कि state छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है एक school भी state हो सकता है एक private company भी state का दर्जा पा सकती है वो एक state कहला सकती है तो अब हम लोग देखेंगे कि कैसे state कैसे कहेंगे कौन एक basic criteria को fulfill करता है state कहलाने के लिए state हम लोग basically किसे कहेंगे तो यहाँ हम लोग देखेंगे basic elements of state यानि कि जो main elements है उसे देखेंगे कि state का main elements क्या होता है तो एक state में सबसे सबसे पहले सबसे पहले आता है people यानि कि लोग तो अगर किसी को हम लोग कहें तो देखेंगे पहले वहाँ पर कुछ लोग होने चाहिए स्टेट में एक लोग होंगे, कुछ लोग होंगे, तो हम लोग ये मालेंगे कि हाँ, ये पहला क्राइटेरिया, एक स्टेट कह सकते हैं, और उसकी एक fixed territory होनी चाहिए, याने कि अगर हम कहें कि इतना दूर पूरा एरिया है, ये पूरी एक country है, या फिर एक पूरा खाली एरि चाहिए, और एक central authority होती है, गवर्मेंट होती है, जो उसको rule करेगी, जिसके पास, जहां हम लोग ने कहा कि ये people है, तो ये people पहले जो elements है, ये people वो लोग अपनी power एक central authority हो देंगे, जिसे हम government कहेंगे, वो होनी चाहिए, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि दूसरा जो element है, व जिसे हम लोग government कहेंगे, और उसके बाद हम लोग ये देखेंगे कि ये जो पूरा state है, ये किसी के control में नहीं हो, ये किसी external control में नहीं हो, इसके अंदर अपनी एक sovereignty होनी चाहिए, sovereignty यानि समप्रभूता, कहने का मतलब है absence of external control, किसी external जो force है, external कोई भी हो सकता है, कि माल जिसे एक देख है, उस देख में अगर कोई दूसरा control कर रहा है, तो हम उसे state नहीं मानेंगे, क्योंकि हम कहा सकते वो dominion state होगा, या फिर उसकी colony हो सकती है, लेकिन हम state नहीं मानेंगे उसे, क्योंकि एक proper state होने के लिए आपके पास ये चारों जो है, elements वो पूरे होने चाहि है, वहाँ पे अपना जो government है, उसका अपना control होना चाहिए, तो ही हम एक state को proper state मानेंगे, अब हम लोग देखेंगे कि एक nation, यानि एक तेश, यह किसे कहते हैं, तो state हम लोग समझे है कि एक fix territory होगी, उसमें कुछ लोग होंगे, उसकी centralized authority होगी, जिसे हम government कहेंगे, और वो एक unit, एक office, किसी को भी state कह सकते हैं, अगर वो इन चावरो elements को fulfill कर रहा हो, ठीक है, तो अब हम लोग देखते है nation, कि एक देश हम लोग किसे कहेंगे, तो चलिए, हम लोग देखते हैं, तो एक देश, देश यानि उसके नाम से ही पता चलता है कि यह एक emotional attachment है, यहाँ आप basic जो structure है, उसका उससे ज़्यादा आप emotional structure पे emphasize करते हैं, यानि कि अगर हम किसी को अगर देश कहते हैं, तो यह एक imaginary subject भी हो सकता है, जैसा कि हम लोग state में discuss के हैं कि state कोई imaginary subject नहीं होगा, state एक practical organization होगा, जिसकी कुछ basic elements है, वो fulfill होनी चाहिए, तभी हम state कहेंगे, लेकि nation में ऐ जैसा नहीं है, नेशन में अगर हम emotional structure पे भी nation कह सकते हैं, जैसा कि हम लोग देखते हैं, एक undivided India, जब इंडिया में British राज था या फिर उससे भी पहले हम लोग भारत कहते थे, इंडिया, मतलब लेकिन इंडिया की कोई fixed character यह ऐसा नहीं मानते थे कि यहां से आ तक इंडि का, तुछ में हम लोग यह देखेंगे कि United Nation, United Nation ऐसा नहीं है कि उसकी एक fixed territory है, उसे fixed government control करती है और ब्ला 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 लेकिन अगर हम लोग देखेंगे कि nation उसमें एक जिसे हम लोग एक nation basically कहेंगे किसे, हम लोग एक nation उसे कहेंगे जिसमें एक sense of bondingness होती है, belongingness होती है, एक sensitive जिसमें हम लोग कहेंगे कि किसी भी history, culture, language और वहाँ जो लोग रहते हैं, उनका अपना emotions यह सब मिल करके अगर एक compulsory organization एक compulsory group form करता है, तो हम लोग उसे कहेंगे कि एक देर साथ, यानि लोगों में अगर किसी चीज को लेकर attachment है, चाहे वो उनकी अपनी भाशा हो, उनका अ कि एक nation है, इसको एक nationalism की भावना ने जोड़ा हुआ है, जैसा कि आजादी के तरह में हम लोग देखते हैं कि हम लोग एक nationalist movement चला था, जिसमें गांधी जी, नहरू जी, सुभाज चन बोस और अलग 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 movement established किया, जिसमें हम लोग को aware करते थे अपने nationalism के जानने जगाई, तो अब आगे देखते हैं स्लाइड में उससे और ज्यादा clear हो जाएगा, अब लोग basic main elements देखेंगे, fundamental elements देखेंगे, nation का, nation किसे कहेंगे nation कैसे बनता है, तो एक nation के लिए पहले common culture होना चाहिए, यानि कि कोई भी अगर कोई सब्यता, कोई समाज अगर बन रही है ये कुछ चीजे हैं जो mandatory होनी ही चाहिए, अगर ये चीजे अगर आपके साथ पाई जाती है, तो इस तो ही हम कहेंगे कि ये एक nation है, जैसे अगर किसी भी देश में कुछ common culture है, जिसे ले करके लोग सही जे आ रहे हैं काफे पहले से, तो हम ये मानेंगे कि छलो ठीक है, तो अपनी land से ज्यादा, अपने language पे को ज्यादा value देते हैं, ज्यादा मात्व देते हैं, जैसा कि हम लोग देखते हैं कि इंडिया में इंडिपेंडेंस के बाद अगर state का division हुआ तो वो language के basis पे हुआ, आज भी कहा जाता है कि language हुआ है, वो nationalism का एक बहुत ही basic और एक बहुत mandatory काफे महत्पूल subject है, जो उस भासक के तोर पे भी हम लोग एक दूसरे को जुड़े पे पाते हैं, जैसा कि अगर हम लोग बाहर जाते हैं, इंडिया के बाहर जाते हैं, इंडिया के बाहर आप लोग पता है कि यूरोप में, औस्टेलिया में, यूस में, इंडिया के काफ हम सौथ इस्टेसियन है, सौथ एसियन है, हम लोग इंडिया से आए हैं, इंडिया से आए हैं, इंडिया से आए हैं, इंडिया से आए हैं, यह सब भावना जो एक दूसरे को बानती है, तो यह language यह काफी महत्पून element हो गया, उसके बाद देखेंगे, common administration होना चाहिए, जो कोई विद्धेस है, तो वहाँ एक ही religion, एक ही धर्म, एक ही पंत के लोग रहते हों एक साथ मिल चलकर, तो यह सब कुछ चीजे हैं, लेकिन इसलिए हम लोग इंडिया को जल्दी nation नहीं कहते हैं, हम लोग state कहते हैं, जिसे इंडिया को बोलते हैं, union of state, भारत जो है, कई सार स्टेट्स को मिला करके union बना है, union of state है, लेकिन इंडिया में कभी ऐसा नहीं हुआ कि सिर्फ एक religion को basis मान कर हम लोग ने एक nation का formation, एक state का formation क्या हो, तो इसलिए हम लोग जल्दी इंडिया को nation नहीं कहते हैं, हम लोग state कह सकते हैं, इंडिया को, नेशन जल्दी नहीं कहते है nation building जो है, वो अभी भी in progress है, वो हम अभी भी हम लोग इसे, इस criteria को fulfill नहीं कर पाए, हम लोग फुल्दी करने की कोसिस करते हैं, लेकिन इसकी एक अपनी ही अच्छा है, एक अपनी ही कुभी है, चिलिए हम लोग कहते हैं, इंडिया में diversity, unity in diversity, हम में कई भी विंता हैं, फिर और इंडिया में एक prime authority, एक government है, जो उसको control करती है, तो एक state का criteria जो है इंडिया पूरे करता है, लेकिन इक nation का criteria पूरा नहीं करता है, एक nation का criteria हम लोग देखेंगे कि UNO करता है, हम कहरेंगे कि वो एक UNO एक nation है, क्योंकि उसमें sense of belongingness बहुत जादा है, हम लोग मानेंगे कि हम सब लोगों ने अपनी कुछ powers को compromise करके हम लोग ये United Nation का formation किया है, nationalism को हम आज के अगर relate करके देखते हैं, आज के पैमाने में, आज के समय से, तो हम लोग देखेंगे, अभी एकदब burning issue है, अफगान nationalism, छिसमें हम लोग देखना है कि अफगानी people हैं, लेकिन उनमें भी अ nation का दर्जा नहीं दे सकते हैं, हम लोग कहते हैं, अभी अभी अफगानिस्तान में एक नया constitution बनना चाहिए, गवर्मेंट आनी चाहिए, या फिर वही गवर्मेंट होनी चाहिए, उसमें और efficiency आनी चाहिए, क्योंकि वहाँ देखते हैं, अलग-अलग region में अलग-अलग culture है अलग-अलग ethnicity, अलग-अलग tribes के लोग हैं, और वो अलग-अलग चीजों को मानते हैं, वो एक अभी हम लोग देश उसे नहीं कह सकते हैं, वो ऐसा नहीं, वो कहते हैं कि हम पूरा अफगानिस्तान एरिया एक है, लेकिन वहाँ पे हम लोग अभी ऐसा नहीं कह सकते हैं, कि स और पर वो एक देश बना आज वो एक स्टेट है और एक इसराइल एक नेशन भी है इसराइल को हम लोगों कह सकते हैं कि वहाँ वो एक नेशन है और एक स्टेट है लेकिन जब इसराइल एक स्टेट नहीं बना था तो भी हम कहते थे कि हाँ यह इसराइल है और इस बेसिस पे एक nationalism की भावना उनके अंदर काफी जादा थी काफी एक्स्ट्रीम भावना थी इसके चलते हम लोगों क्याते हैं कि हाँ इस्राइल जो है वो इस देश है अगर आप लोग ने इस्राइल की हिस्ट्री को जाना या समझा है तो आपको पता होगा कि इस्राइल जो है वो पहले इस्राइल जो था वो बेसिकली जब लोग आते गया वहाँ पे पैलिस्तीन में और वो बढ़ते गया वहाँ पे उसके बाद उन्होंने मिल्ग जुल करके एक देश को टेरेटरी को उन्होंने अपनाया एक देश फिर उनका बना उनका डिमांड फिर पूरा हुआ उसके बा बनाना चाहिए एक स्टेट हमारे पास होनी चाहिए तो यहाँ भी हम देखें कि कुर्दिस लोग के अंदर एक sense of belongingness है वो डिमांड करते है कि हमें एक देश चाहिए हमें एक स्टेट बनाना है लेकिन वह अभी स्टेट बना नहीं है वो अलग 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 तेट में क एक नीशन है कुर्देश लोग के अंदर लेकिन वह स्टेट नहीं है और जैसे तिबद का हम लोग इसू देख सकते हैं तिबद्यन जो होते हैं तिबद के लोग पहले तिबद एक स्टेट हुआ करता था और लेकिन 1949 के बाद चाइना अग्रेसिवले उस स्टेट को क्याप्चर कर लेता है और अब जो टिबद है वो एक नीशन हम कहा सकते हैं क्योंकि तिबद्यन जो है फ्राग्मेंटेड हो चुके हैं कोई इंडिया में को युएस में कोई कैनिडा में कोई बिटेन में रहता है लेकिन वो म अपना गवर्मेंट इस्टैबलेस करे और तिबद को अजनेशन और इस स्टेट मिले लेकिन अभी हम लोग कहेंगे कि तिबद उनकी अंदर तिबद्चिंस के अंदर नैशनलिजम की बावना है लेकि तिबद अभी एक स्टेट नहीं है अब हम लोग देखते हैं कि गांध अब लिए अपनी बहुमी के लिए वो सेक्रिफाइज देने के लिए तयार होगा तो हम लोग देखते हैं कि गांधी जी की नजर में एक डेश वो है जहां एक इंडिविज्वल अपनी फैमिली के लिए सेक्रिफाइज देने के लिए कुछ भी करने के लिए तयार हो अच्छा करने के लिए उसके साथ उसके बाद एक फैमिली अपने क्योमिनिटी के लिए सेक्रिफाइज देने के लिए तयार हो एक परसन अपनी फैमिली के लिए humanity के लिए sacrifice देने के लिए हमेंसा तयार हो यानि एक इंटरनाशनलिजम की भावना भी उनके अंदर है वो इंटरनाशनलिजम यानि हर एक अगर एक इंडियन है और एक उस्टेलियन है तो वो उसके लिए भी अगर कुछ अच्छा कर सकता है तो वह हमेशा कहने के लिए तत्पर होगा वही एक नेशनलिजम कहलाएगा वही एक नेशन को बांदेगा तो इसमें गांदी जी ने कुछ बातों को बोला कि यह नहीं होने है कि उसके बाद हम लोग थोड़ी narrow minded हो जाते हैं स्लुफ centigrade बन जाते हैं कि अपनी जो हमारी boundary होसके अंदर ही हमें रहना है वो कहते हैं कि एक कुवा का मेड़ग उस तरह हम लोग एक कुवा का मेड़ग बन के रहा जाते हैं तो ऐसा नहीं है extreme nationalism भी नहीं होना चाहिए और एक feeling of superiority जो खुद को ही सबसे बढ़कर मानना ये भी नहीं होना चाहिए क्योंकि हर एक race हर एक कास्ट हर एक कलर सब हम लोग लगबग हम लोग एक ही है जैसा नहीं है कि कोई अपने कास्ट से अपने रीजन से सुपीरियर हो जाता है तो ये सब चीजे नहीं होनी चाहिए according to गांदीची तभी एक nation होगा और इसके अंदर nationalism की भावना अच्छे से बंदेगे अगे अगे देखते हैं इंडिया को जैसा हम लोग जैसा कि हम लोग पहले डिसकस कर चुके हैं कि इंडिया को भी हम एक nation अभी नहीं कहते हैं क्योंकि इंडिया अभी एक state है इंडिया में काफी सारे fragmented units हैं जो अलग-अलग समय में अलग-अलग दावे करते हैं वो उनके अंदर sense of prideness कभी उनकी culture के प्रती ज्यादा रहती है कि नहीं की priority उनकी land होती है वो अपने state जो province क्या सकते हैं उसके लिए वो ज्यादा यह होते हैं इस रीजनलिद्म, failing of regionalism चैसे हम लोग कहते हैं कि एक region को ले करके, regionalism, एक region को ले करके उनके प्रती वो ज्यादा भावुक होते हैं बाकाइदा कि एक देश को ले करके, हो सकता है कि मलब ऐसा होता है कि कई जो इंडिया में अगर rural या फिर urban जो लोग रह रहे हैं कहीं पर उनके अंदर अपने देश से ज्यादा अपने घर क के लिए या फिर अपने घर के लिए उनके अंदर बावना ज्यादा होगी बाकाइदा एक देश के लिए कि हम एक इंडियन है वो अपने state के बारे कि मैं यहां का citizen हूँ वो मेरे लिए ज्यादा प्राइड निस की बावना देती है इसे ज्यादा कि मैं एक इंडियन हूँ तो यह सब अभी इंडिया में exist करता है यह हम चाहे माने या ना माने हमने से बहुत लोगों को यह पता होगा वो समझते होंगे कि यह चीजे हैं और यह सब चीजें जब तक पूरी तरह से नहीं मिटेंगी तो हमें एक नेशन के दरज़ा नहीं पापाएंगे इंडियों को एक pocket side world भी कहा जाता है कि अगर आप कहते हैं कि अगर आपके पास ज्यादा पैसे नहीं है आप पूरी दुनिया नहीं गोन सकते हैं तो आप इंडिया आ जाएए आपको यहां हर तरह की लोग मिलेंगे अमीर गरीब सबसे ज़्यादा अमीर सबसे ज़्यादा गरीब मूड अब हम देखेंगे कि एक नेशन और एक स्टेट में क्या बेसिक अंतर एक बारिक लाइन है कि जैसे अम भी कि संगी कि नेशन किसे कहें और एक स्टेट क्या नहीं करेंगे चलिए देखते है तो सबसे पहले हम देखेंगे एक स्टेट में असकी इंडियुज्यल जो है वह एंटिटी और फिक्स बाउनरी होगी यहां डिसकास कर चुके हैं उसे ह्हाइं किसे नहीं आ कि यह स्टेट तब यह एक स्टेट कहला आएगा और हम लों एक निशन में देखें कि अगर कोई फिक्स बांडिन नहीं भी है लेकिन कुछ लोग है जिनके अंदर सेंस और पेलोंगिंग ने से अपने कास्ट क्रीड कल्चर कलर लेंड को लेकर के अपनी एथनिसिटी वो लेक के लुद है तिबेट्चिन्स में nationalism है लेकिन अभी इनके लिए कोई तैरीटरी नहीं है इनके पास अपना एक देश नहीं है और्टी सेंस पर एक टृफलेय करती है जो एक धर्म के प्रति है एक राज एनिसीटी के प्रति वो समर्पित हैं और मानते हैं कि हम सब एक हैं तो वो एक nation हम लोग देखेंगे state में एक territory को हम लोग state कह सकते हैं कि एक territory है जैसा कि मैंने बताया अगर आपके पास एक fixed boundary है उसमें central authority है तो हम लोग ये माल लेंगे कि ये state है लेकिन अगर आपके पास कोई state नहीं fixed boundary नहीं है बस आपके पास लोग है यहां ऐसे वो लोग है और उनके अंदर boundary है किसी चीज को लेकर के आप समझ रहा है अगर उनके अंदर किसी भी चीज को अपने culture को अपने लैंड को अपनी ethnicity को अपनी origin place को ले करके अगर उनके अंदर एक bonding है तो हम कहेंगे कि यह एक nation है तो यह फिक्स territory है यहां पर फिक्स territory होना ज़रूरी नहीं है बस लोग होने चाहिए उनके अंदर के अंदर एक इतनी जाता है sensitivity है किसी चीज को ले करके हाँ हम यह सारे लोग हम लोग एक है और हम यह मानते है कि यह हमारा देश है यह रीजन हमारा है तो हम कहेंगे कि हाँ इनके अंदर एक nationalism की भावना है यह nation है इसी तरह हम लोग state में देखें कि काफी conscious way में यह बनाया ज सकते हैं तो यहां consciously बनेगा यहां emotionally भी बन सकता है state consciously बनेगा लेकि नेशन इमोशनली बनेगा फिर हम लोग देखेंगे कि जो है state जो है non-stable in nature हो सकता है इंडिया में गाते हैं तुम्हें पता ही है कि इंडिया is in a state of undestructive union with destructive state यानि state को कभी भी हम लोग तोड़ मरूर सकते हैं चोटा बड़ा size में territory उसकी fix कर सकते हैं कभी चोटा होगा कभी बड़ा होगा उत्तर प्रिदेश बिहार जारकर्ण बंगाल अभी बंगाल को बात किया जा रहा क्यों बंगाल का bifurcation होगा जैसा कि में जमू और कस्मीर का bifurcation देख चुके हैं जमू और कस्मीर जो पह एक nation रहता है तो फिर हम लोग देखेंगे कि जो स्टेट है वो बिना सोवर्जिनिटी बिना संप्रभूता कि वो exist नहीं कर सकते हैं अगर इक स्टेट है तो वहाँ एक सेंट्रल आठ्टोरिटी होगी ही होगी अगर कोई सेंट्रल अठ्टोरिटी उन्हें गआइड नहीं क है कोई administrative unit नहीं है तो ओफिस exist करी नहीं सकता वहां बस भीड़ होगी लोग होंगे क्या करना है नहीं करना है कोई guidance नहीं होगा तो वह उस माइनर में हम यह नहीं कह सकते वह state state तब होगा जो वहाँ एक administration होगी एक central authority होगी तभी हम कहेंगे कि वह state है और वो state जो होगा वो sovereignty follow करेगा वहाँ पे जो है वो संप्रभू होगा किसी बाहर की control में वह नहीं होगा तभी वह state हम लोगो कह सकती होगा और जो एक nation है वहाँ sovereignty की जरूरत नहीं है क्योंकि वह अभी भी आप क्या हम लोग कहाएंगे कि वह एक building phase में है वहाँ sovereignty नहीं है लेकिन उनके अंदर एक emotional attachment है जो उन्हें एक nation form करने के लिए प्रेरित कर रही है मदद कर रही है तो उस basis के हम लोग कहेंगे कि एक nation है अगर वहाँ पे कोई central authority नहीं कर रही है तो भी एकदम basic आप example लेजिए और relate करें तिवतियन गुर्थेश अभी जो आफगान में हो रहा है उन सब चीजों को ले करके या फिर इंडिया बिफोर independence में अगर आप जाएगा तो भी लगेगा कि हाँ यह सब है तो वो चीजे मिल करके sense of belongingness मिल करके एक nation बनाती है और एक fixed territory होगी तो ही एक state बनेगा तो एक state में फिर देखेंगे कि law regulation होने चाहिए उनकी अपने laws होंगे regulations होंगे लेकिन जो है वो एक nation में कुछ ज़ूरी नह written law नहीं है उनका कोई written constitution है नहीं exist नहीं करता है थोड़ा मोड़ा है बाकी वो सब जो है वो inherited है उनके अंदर उनका जो said history है उनका जो culture है वो उसों mixed हो चुगा है तो हम लोगे कहते हैं कि Britain में जो है वो सर्क guidance है वो खुद ही अपने culture के हिसाब से खुद को guide करते हैं control करते ह है और वो अब legal हो चुगा है वो उसी को अपना law मानते हैं उसमें कोई लिखा हुआ written हमारे जैसा नहीं है कि यह है यह है यह चीजें आपको करनी है क्यों करनी है हमारे constitution में नहीं लिखा तो मैं नहीं करूंगा ऐसा नहीं है वहाँ पे उन लोगों में यह inherited उनके अंदर हो है वो अपने रीजिन के प्रती ज्यादर समर्पित है लेकिन हम लोग इंगलिंड को कहेंगे कि यहां इंगलिंड जो है बूंड की एक निशन है तो आई होप आप लोग अच्छे से समझ चुक हैंगे कि एक स्टेट और एक निशन क्या होता है एक बार फिर से हम लोग है लेकि नीशन में हम देखेंगे कि अगर कोई फिक्स टेरिटरि नहीं है वहाँ पर लोग होने चाहिए जाए हो सकता है कि वह अलग-अलग एरिया में अलग-अलग कंट्री में हो लेकिन उनके अनदर एक सेयर्ड कॉमन कल्चर होनी चाहिए उनके अंदर सेंसर बिलोंगि के हुए इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लेज लाइक सेर और सब्सक्राइब करें थैंक यू